देखिए, आज हमारा योगा डे है, 21 जून 2021 को योगा डे मनाया जा रहा है। योगा डे पब्लिक प्लेस पे नहीं मनाया जाएगा, ऑनलाइन रहेगा, क्योंकि कोविड की अभी सर्ज हमारे यहाँ ख़त्म नहीं हुई है, वो बहुत बुरी तरह फैला हुआ है। योगा की इंपॉर्टेंस हमारी दुनिया में क्या है, इस चीज़ को आप आज ही समझ सकते हैं। कोविड के टाइम पर अगर आपको अपनी इम्यूनिटी स्ट्रांग रखनी है तो आप योगा के साथ बहुत कुछ कर सकते हैं। देखिए, योगा में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ दी गई है जो आपको देखनी पड़ेगी और समझनी पड़ेगी, वो है योगा के जो लोगो हैं उसका मतलब। देखिए, ज्वाइनिंग हैंड मतलब union, orange hail of fire enlightenment, orange जो है वो आग को दिखाता है, ग्लोब जो है दुनिया की एकीकरण को दिखाता है, ग्रीन नेचर को दिखाता है, ब्राउन अर्थ को दिखाता है, और ब्लू जो है वाटर बॉडी दिखाता है ह्यूमन आर्ट की। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट लोगो है और बहुत अच्छा लोगो है। और योगा डे बहुत जगह सेलिब्रेट किया जाता है। देखिए, न्यूयॉर्क टाइम स्क्वायर के पास जो योगा सेलिब्रेट किया गया 20 जून 2021 को, उसकी पिक्स आपके सामने है। तो ऑलमोस्ट पूरी दुनिया में योगा सेलिब्रेट किया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मानी जाती है योगा को। International YOGA DAY हर साल बेटा 21 जून को चलता है। इस बार International YOGA DAY मंडे को सेलिब्रेट होगा और प्राइम मिनिस्टर ने आज साढ़े छः बजे अपनी मीटिंग दे दी। ये ग्लोबल अगर स्केल पे बात करें तो 3 से 4 महीने पहले से इसकी तैयारी हो जाती है। स्पिरिचुअल हिस्ट्री और सिग्निफिकेंस है आज के दिन का। आज के जो योगा है उसकी थीम है योगा फॉर वेलनेस। ये मोटो इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जाहिर सी बात है भाई, कोविड फैला है और सबको वेलनेस चाहिए, तो आपको अगर अपनी तबीयत सही करनी है और हेल्दी रहना है तो आपको योगा ज़रूर करना है। इंटरनेशनल डे योगा का आज होगा हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। सोसाइटी को कोविड से बचाने की कोशिश की जाएगी, इसके लिए हमने योगा फॉर वेलनेस दिया है। इस क्राइसिस में फिजिकल हेल्थ अच्छी है, मेंटल हेल्थ के लिए भी बहुत ज़रूरी है और साइकोलॉजिकल सफरिंग, डिप्रेशन, एंग्जाइटी, उनसे बचने के लिए भी ज़रूरी है। आप इसको डील कर सकते हैं, इसकी क्राइसिस को समझ सकते हैं। यूनाइटेड नेशन ने बताया है कि ये प्रैक्टिस कैसे करना चाहिए, बहुत हेल्प करेगा लोगों को, डील कराएगा उनकी मेंटल और फिजिकल हेल्थ से। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो यूनाइटेड नेशन भी बोल रहा है। आगे चलने से पहले बेटा आप श्योर शॉट में हमारे यहाँ एडमिशन ले सकते हैं, जिसमें प्री और मेंस की आपको श्योर शॉट गारंटी दी जाती है, वो भी रिटर्न। अगर आप अधिक जानकारी चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे दिए गए मेल आईडी या नंबरों पर संपर्क करें। यूनाइटेड नेशन ने बोला है कि एक ग्रोइंग ट्रेंड है दुनिया भर में योगा को एक्सेप्ट करने का, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इससे आप क्या सकता है कि आप बहुत चीज़ें अच्छी कर सकते हैं और सोशल आइसोलेशन और डिप्रेशन के बाद ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आप योगा करें। योगा बहुत सिग्निफिकेंट रोल प्ले करेगा साइको सोशल केयर के लिए और रिहेबिलिटेशन में कोविड नाइन्टीन के पेशेंट को क्वारंटाइन और आइसोलेशन में। आप उस टाइम पे अगर योगा करते हैं तो आपकी इम्यूनिटी जल्दी हील होती है और आपको फ़ायदा मिलता है और ये हेल्प करता है आपको एंग्जाइटी और फियर से दूर भगाने का, तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। International YOGA DAY की हिस्ट्री क्या है बेटा? यूनाइटेड नेशन के मैंडेट में प्रपोज किया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2014 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में कि एक International YOGA DAY बनना चाहिए। उसकी स्पीच में उन्होंने कहा था कि ये इंडिया का एक बहुत इंपॉर्टेंट गिफ्ट है जो हम पूरे वर्ल्ड को देना चाहते हैं, harmony between man and nature है।
ये इनिशिएटिव बैक किया गया था 177 नेशन द्वारा और आज तक का हाईएस्ट को स्पॉन्सर <clears throat> एवर है यूनाइटेड नेशन के रेजोल्यूशन में। फिर प्रधानमंत्री मोदी के प्रपोजल को फॉलो किया गया और 21 जून को फिर हर साल International YOGA DAY मनाने लगे। ये समर सॉलिसाइट होता है, longest day of the year होता है, इस दिन इसको बनाया जाता है और इसकी सिग्निफिकेंस दुनिया के बहुत बड़े पार्ट्स में। देखिए एंशिएंट टाइम पे अगर बात करेंगे तो ये इंडस वैली सिविलाइजेशन की एक सील है जिसमें देखिए योग मुद्रा में एक योगी बैठे हुए हैं जिन्हें पशुपतिनाथ या शिव बोला जाता है। शिव हमेशा योगा पोज में ही बैठे रहते हैं। तो योगा अगर देखें तो एंशिएंट टाइम में आज से 5000 साल पहले भी हमारे यहाँ अवेलेबल था। योगा की अगर बात करें तो वेदास में भी योगा के बारे में सारी चीज़ें दी गई हैं। फिर भगवत गीता ने भी इसके बारे में लिखा है, फिर योग सूत्र पतंजलि ने लिखा, फिर पोस्ट क्लासिक ड्यूरिंग में भी टीचिंग हुई इसकी कि इसको थोड़ा स्टैंडर्डाइज टीचिंग में लाया जाए। फिर मॉडर्न में वेस्टर्न वर्ल्ड भी योगा के साथ जुड़ गया और इसको अपने साथ थोड़ा हील करके आगे ले गया। तो वेदास से स्टार्ट हुआ, लास्ट तक चलता रहा। अठारह सौ बीसी से प्रारंभ हुआ, फिर वेदास में आपको दिखा, उसके बाद फिर आ, आ, तांत्रिक एरा में दिखा, उसके बाद 200 एडी में इसको लेके गए, आठ लिम्स इसके थे, पतंजलि ऑथर थे, उन्होंने इसके बारे में लिखा। फिर ये हठ योगा सामने आया, फिर कृष्णमाचार्य साहब ने इनको और आगे बढ़ाया। इसके बाद फिर ये सीधे अमेरिका में 1950 में इंदिरा देवी जब लौटी तो उन्होंने अपना वेस्टर्न स्टडीज़ में कृष्णमाचार्य और उन सबको ओपन किया स्टूडियो हॉलीवुड में और हठ योगा वहाँ पे टीच करना स्टार्ट कर दिए। तो ये योगा की एक ब्रीफ हिस्ट्री है। योगा धीरे धीरे पूरे वर्ल्ड में फैला। देखिए इस टाइम पे कोविड फैला है। कोविड में सबसे अच्छी चीज़ है अगर आप मेडिटेशन करते हैं और आ, हील करने की एक्सरसाइज करते हैं तो आपकी इम्यूनिटी, आपकी बॉडी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकता है योगा। तो आप योगा को बिल्कुल डिक्लाइन नहीं कर सकते, योगा को इग्नोर करके आप नहीं चल सकते। आपकी स्वास्थ्य की बीमारी, आपकी मेंटल हेल्थ, आपकी शारीरिक बीमारी, आपकी प्रतिरोधक क्षमता, इम्यून सिस्टम सब बढ़ाने के लिए काम करता है। तो योगा एक बहुत बड़ी चीज़ है जो आपको करनी पड़ेगी, इसको आपको करना चाहिए। कोविड के टाइम पर योगा करने से आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग रहती है और आप इस रोग से बच सकते हैं, क्योंकि जो योगा करता है उसे सर्दी जुकाम बुखार जल्दी नहीं होता, क्योंकि उसकी इम्यूनिटी बहुत स्ट्रांग होती है। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है और योगा करने से आपको ये भी पता चल जाता है बीमार तो नहीं पड़ रहे। इसके बाद ये बंदा जिनकी फ़ोटो आपके सामने है, बाबा रामदेव, मॉडर्न एज में योगा को हर घर तक पहुंचाने का श्रेय इन्हीं बाबा जी को जाता है। इंटरनेशनली बहुत रिकॉग्नाइज पर्सन है, पतंजलि के फाउंडर हैं और बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ हैं हमारी कंट्री के। आप खुद देखिए इतने दिनों से ये कोविड फैला हुआ है पर बाबा को कोविड नहीं हुआ। रीज़न बीइंग योगा करते हैं, मास्क नहीं पहनते, हमेशा ऐसे ही रहते हैं। इम्यूनिटी इनकी स्ट्रॉन्ग है और इस एज में भी इनके एक भी बाल सफ़ेद नहीं दिख रहा है आपको। इस एज में लोग पूरे बाल सफ़ेद लेके बैठे रहते हैं। तो एक महान पर्सनालिटी मानी जाती है हमारे देश की। योगा इनका जीवन है और योगा करके अपने जीवन को चला रहे हैं। हेल्थ और फिटनेस के लिए बहुत सारे टिप्स देते हैं, उनको आप फॉलो कर सकते हैं।
इसके बाद देखिए पतंजलि साहब ने जब लाइट ऑफ योगा सूत्र बनाया था सेकेंड सेंचुरी बीसी में, तो उन्हें खुद नहीं पता था कि योगा इंटरनेशनली इतना इंपॉर्टेंस रखेगा। तो इस योगा की इन प्रैक्टिसेस को करने वाले लोग ज़्यादा स्ट्रांग हो सकते हैं, ज़्यादा अच्छे हो सकते हैं। आपको योगा करना चाहिए और योगा करके आपको अपने आप को स्ट्रांग बनाना चाहिए। आई इस इंटरनेशनल डे में वेलनेस ऑफ ऑल बीइंग्स की जो बात की जा रही है उसको हम ध्यान दें और हम कोशिश करें कि हर बंदा स्वस्थ रहे, शारीरिक रूप से फिट रहे, क्योंकि योगा एक ऐसी चीज़ है जो आज हम सबको एक साथ कर सकती है और फिट करके पेंडेमिक से हमें बाहर निकाल सकती है। आज के लिए इतना ही बच्चों। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए, अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाइए ताकि लोगों को फ्रूटफुल इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Till then God bless you all, bye bye, take care.